में, तो आपका टेंथ लेवल का एग्जामिनेशन है बच्चों ये, ठीक है। अब चांसेस है बच्चों टेंथ लेवल के एग्जामिनेशन में इजी टू मॉडरेट लेवल में बोलना चाह रहा हूं आप सभी से, ठीक है। कैसे क्वेश्चन आएंगे? Easy to moderate, heavy level का बिल्कुल भी क्वेश्चन आप सभी को देखने के लिए नहीं मिलेगा। कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको छोड़ने के लिए हैवी बनाए जाएंगे। वो दोस्तों वो क्वेश्चन होंगे जो सभी से ही नहीं होंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि एक दो बच्चा है जो इंटेलिजेंट होगा काफी दोस्तों, जिन्होंने अपने आप पर अपने ऊपर मेहनत की होगी, वो क्वेश्चन जरूर करेंगे उस वाले को, बट ये क्वेश्चन कैसे होंगे छोड़ने वाले। जैसे मैं बात करूं बच्चों रीजनिंग के, रीजनिंग के पचास क्वेश्चन आने हैं ना, तो दो से तीन क्वेश्चन आपके ऐसे होंगे जो छोड़ने वाले होंगे। अब दोस्तों जो टाइम लगाएगा उसकी इन गलतियों की वजह से वो दोस्तों इजी क्वेश्चन को मिस कर जाएगा, ठीक है। क्लासेस का टाइम बच्चों आप सभी को बता चुका हूँ, सेवन पी एम पर रोजाना क्लासेस होती है, डेली क्लासेस हो रही है, ठीक है। तो I hope so आपने क्लासेस का टाइम अब सेट कर लिया होगा, मैंने आप सभी को बता ही दिया है, कई बार बताया बच्चों। राम अवतार जी चलिए अच्छी बात है, अमन रावत आ चुके हैं, मुनि प्रसाद जी आ चुके हैं, एंड और लक्की सार लक्की सरदार राजेश नाम से है, वंश कुमार, निखिल कुमार, ओमकार सिंह गौर, चलो भाई, एंड बालकर सिंह नाम से है। चलो भाई बच्चे काफी सारे आ चुके हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा और सेशन को शेयर जरूर करते रहना, ठीक है। हंड्रेड के आसपास आज लाइव आप सभी को पहुंचाने हैं, ये आपका टारगेट है छोटा सा। लगातार शेयर करते रहिए तो दोस्तों क्या हो जाएगा, हंड्रेड के आसपास भी हो जाएंगे। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, संविधान, भारत के संविधान के परिप्रेक्ष्य में दिए गए कथनों में से असंगत कथन को चिन्हित करना है आप सभी को। यानी कि दोस्तों कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट आप सभी को किसके regarding, in sorry in the context of the constitution of India from the given statement mark the incorrect statement. Bharat की, यह भारत की नियमावली पुस्तक है, ऑप्शन नंबर ए। इसे कानूनी शासन को कूटबद्ध किया है, ऑप्शन नंबर बी। यह मूलभूत राजनीतिक मूल्यों को प्रतिबिंबित करता है, ऑप्शन नंबर सी। और यह एक वैधानिक दस्तावेज नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। इनमें से दोस्तों कौन सा गलत है ये आप सभी को बताना है। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपका कैसा, ये मैं मॉडरेट टू अच्छे लेवल का क्वेश्चन कहूंगा भाई, मॉडरेट टू हार्ड लेवल के क्वेश्चन में इसको कहना चाहूंगा। देखते हैं भाई कौन कौन आंसर देगा। ऑप्शन नंबर डी, चलिए भाई अच्छी बात है, black dragon option number D बता रहे हैं, उनका ओमकार सिंह नाम से बचा है, ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं, Muni Prasad Tiwari option number D. यानी कि दोस्तों मेजोरिटी हो चुकी है ऑप्शन नंबर डी की यह एक वैधानिक दस्तावेज नहीं है। चले भाई अब यदि मैं बात करूं बच्चों आपका क्या ऑप्शन नंबर डी जो आ रहा है ना सभी बच्चों का वो करेक्ट है, ठीक है। क्या दोस्तों यह एक वैधानिक दस्तावेज नहीं है, किसके बारे में बात हो रही है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। और I hope so clear हो चुका होगा सभी बच्चों को, option number D is the right answer of this question. Sorry highlight सोच रहा था मैं तो, ठीक है बच्चों, क्या ऑप्शन नंबर डी आप सभी का सही है भाई। एंड आगे बात करूं बच्चों, ये दोस्तों आपका रेलवे ग्रुप डी एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, नीचे मेंशन होगा कि कौन सा क्वेश्चन कौन से एग्जाम में आया है, ये थोड़ा सा इंप्रूवमेंट है हमारी तरफ से। बच्चों बताओ संविधान कब लागू हुआ था?
संविधान लागू कब हुआ था और दोस्तों संविधान बनकर तैयार कब हुआ था? ठीक है, सॉरी, क्या दोस्तों संविधान तैयार कब हो गया था, बनकर रेडी कब हो गया था? क्लियर, ये दोनों डेट आप सभी को बतानी है। एंड दोस्तों क्या संविधान दिवस या कॉन्स्टिट्यूशन डे कब मनाया जाता है? तीन क्वेश्चन मैंने आप सभी की स्क्रीन पर मेंशन किए हैं, सभी बच्चे फास्टली आंसर दे दो भाई। टेलीग्राम लिंक ओपन नहीं हो रहा है बच्चों, मैं टेलीग्राम लिंक ओपन होता है बट थोड़ा सा एरर प्रॉब्लम हो जाती है नेट की वजह से, क्योंकि पहले वो क्रोम पर लेकर जाता है फिर दोस्तों टेलीग्राम पर लाएगा, तो आप दोबारा चेक करोगे तो हो जाएगा। I hope so. उन्नीस सौ उनचास में बनकर तैयार हो गया था और 1950 में लागू हो गया था, बिल्कुल सही बात है बच्चों, ठीक है ना। कब दोस्तों तैयार हुआ था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को रेडी हो गया था बच्चों, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये बनकर तैयार हो गया था। और बच्चों कब? 26 जनवरी दो हजार सॉरी उन्नीस सौ पचास को बच्चों क्या हो गया था, ये आपका लागू हो गया था ऑन पब्लिक। क्लियर। आगे मैं बात करूं बच्चों, 26 नवंबर को ही क्या संविधान दिवस मनाया जाता है। संविधान दिवस के रूप में बच्चों कौन सा दिन मनाया जाता है? 26 नवंबर को ही मनाया जाता है। और राष्ट्रीय दुग्ध दिवस भी बच्चों इसी दिन मनाया जाता है। अब ये दोस्तों आप सभी को क्लियर होगा, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस यानी दूध दिवस। क्लियर, चलिए भाई क्लियर है ना बच्चों, आगे चले। क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्या है बच्चों, भारत कब एक संप्रभु गणराज्य बना था, ये आप सभी को बताना है। भारत एक संप्रभुत्व राज्य गणराज्य कब बना था? Question number two easy question है केवल। I hope so दोस्तों आंसर आप सभी करेक्ट देंगे इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर टू जो आपकी स्क्रीन पर है, और ये दोस्तों एसएससी एमटीएस क्वेश्चन एग्जाम का क्वेश्चन है भाई। मल्टीटास्किंग में बच्चों ये क्वेश्चन पूछा हुआ है एसएससी वाले में, एंड सभी बच्चे राइट आंसर दे दो। भारत कब एक संप्रभुत्व गणराज्य बना था, ठीक है, जो क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर मेंशन है। चलो बच्चों एक क्वेश्चन बच्चों मैं इसमें पूछना चाहूं यदि आप सभी से, मुझे ये बताओ भाई, भारतीय ध्वज जो है ना, क्या बच्चों भारतीय ध्वज जो इंडियन फ्लैग है बच्चों, उसको किसने डिजाइन किया था, किसने डिजाइन किया था या बनाया था या दोस्तों तैयार किया था, ठीक है, भारतीय ध्वज को। एंड बच्चों कब लागू हुआ था ये भी आप सभी को बताना है। ये जो क्वेश्चन मैं आप सभी से पूछ रहा हूं ना, ये क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं भाई, और डिफेंस में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए बच्चों मैं आपको रिवाइज कराने की कोशिश कर रहा हूं। चलिए भाई, option number C, option number C, option number C, option number C is the right answer. 26 जनवरी 1950 को जब दोस्तों क्या संविधान लागू हो गया था दोस्तों, उसी दिन को हम गणराज्य के रूप में, संप्रभुत्व गणराज्य के रूप में मनाते हैं भाई। पिंगली वेंकैया आंसर आ चुका है बच्चों एक क्वेश्चन का, एक बच्चे का पिंगली वेंकैया। निखिल कुमार जी ने आंसर दिया है, बिल्कुल अच्छी बात है, बहुत ही सही जवाब आया बच्चों। भारतीय ध्वज को तैयार किसने किया था दोस्तों? पिंगली वेंकैया ने।
क्लियर? यदि मैं बात करूं बच्चों इसका रेशो क्या था, मुझे कोई बताएगा भाई? भारतीय इंडियन फ्लैग है बच्चों, इंडियन जो फ्लैग है उसकी आकृति कैसी है? रेक्टेंगल, ठीक है। अब मुझे ये बताओ बच्चों इसका रेशो क्या है, कितने कितने रेशो में ये बना हुआ है इंडियन फ्लैग? क्लियर है ना? चलो भाई, एंड बच्चों 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस एक बच्चे का आंसर आया है, मुनि प्रसाद तिवारी, बहुत ही अच्छी बात है। लागू कब हुआ था बच्चों? 22 जुलाई को, और 22 जुलाई में भी उन्नीस सौ सैंतालीस को, ये आप सभी को याद रखना है भाई, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों आप सभी के लिए मैंने डिस्कस किया है ये वाला। चलिए भाई, और I hope so दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू का option number C is the right answer. And आगे बात करो बच्चों रेशो क्या है, तीन अनुपात दो बता रहे हैं कुछ, कुछ कह रहे हैं तीन अनुपात चार, कुछ कह रहे हैं तीन, दो अनुपात तीन भी बता रहे हैं कुछ बच्चे। चलिए भाई मैं बच्चों बात करूं तीन अनुपात दो जो भी बच्चे कह रहे हैं बिल्कुल सही है बच्चों। किस रेशो में दोस्तों इंडियन फ्लैग को बनाया गया था? तो तीन अनुपात दो में बच्चों इंडियन फ्लैग को बनाया गया था। I hope so clear हो चुका होगा, ठीक है। सेशन को शेयर करते रहना सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, क्या है? भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? बच्चों इन क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है। क्या ध्यान देना है दोस्तों, क्वेश्चन को पढ़ना ध्यान से तभी आप आंसर करना, ठीक है। पहले तो आंसर करो, who was the last governor general of India. देखते हैं भाई कौन कौन आंसर देगा क्वेश्चन नंबर थर्ड का, ठीक है। और यदि दोस्तों मैं इसके क्रम की बात करूं, सभी ध्यान देना सभी बच्चे, क्या बच्चों सबसे पहले क्या बने थे? गवर्नर ऑफ बंगाल, सबसे पहले गवर्नर ऑफ बंगाल थे बच्चों। और ये कब थे भाई, मतलब पहले कौन थे, तो वो आएगा रॉबर्ट क्लाइव। और दोस्तों इन क्वेश्चन को भूलना नहीं है क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं, जरा ध्यान से रखना, ठीक है। आगे बात करो बच्चों, इसके बाद चेंज हो गया था सत्रह सौ तिहत्तर में, जब रेगुलेटिंग एक्ट आया था पहले वाला, उस टाइम पीरियड में दोस्तों क्या हो गया था, गवर्नर जनरल लग गया था, बस गवर्नर के आगे जनरल ऑफ बंगाल लग गया था, ठीक है, क्लियर है ना, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल हो गया था। एंड बात करो दोस्तों पहले कौन थे गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, तो वो थे दोस्तों Warren Hastings. Clear, Warren Hastings शायद ऐसे ही लिखेंगे, क्लियर। चलो इसके बाद बच्चों ये चेंज हो गया था किसमें और कब हुआ था, अठारह सौ तैंतीस वाले एक्ट में, क्लियर। क्या हो गया था दोस्तों, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया हो गया था, ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन गया था, बंगाल की जगह इंडिया आ गया था बच्चों। और पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन थे बच्चों, ये थे William Bentinck, sorry William Bentinck, clear. ये पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे। आगे बच्चों ग्राफ को बढ़ाना चाहूं मैं यदि, तो इसके बाद दोस्तों क्या हुआ था, अट्ठारह सौ अट्ठावन वाला जो एक्ट था ना बच्चों, उसमें क्या कर दिया गया था, वायसराय के रूप में कन्वर्ट कर दिए गए थे। Viceroy, V I C E R O Y, viceroy दोस्तों क्या गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को वायसराय के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया था। कब दोस्तों, जब महारानी ने अपने हाथों में कमान ले ली थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, तो उन्होंने दोस्तों इस पद को वायसराय के रूप में कन्वर्ट कर दिया था। और पहले वायसराय कौन थे आप सभी को पता है, अठारह सौ अट्ठावन यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के टाइम पीरियड पर लॉर्ड कैनिंग।
क्लियर? और I hope so दोस्तों ये ग्राफ आप सभी को समझ में आ चुका होगा प्रॉपर। बिल्कुल भाई। चलिए दोस्तों ग्राफ समझ में आया। एंड बात करूं बच्चों इसके राइट आंसर की, किसकी, जो आपका क्वेश्चन है question number third, governor general of India कब दोस्तों अंतिम, तो अंतिम होंगे लॉर्ड माउंटबेटन, यानी कि माउंटबेटन। क्लियर है ना? Option number C is the right answer. समझ में आया? और यदि बच्चों इसमें लिखा होता कि भारत के अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, यदि बच्चों इसमें लग जाए भारतीय, तो बच्चों आपको राइट आंसर कौन सा देना होगा? ऑप्शन नंबर ए, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। यही दोस्तों माइनर डिफरेंस है, इसमें गलती मत करना आप सभी को, मैं पहले ही आपको चिल्ला चिल्ला के बता रहा हूं, क्योंकि मैंने पहले दोस्तों मटेरियल असिस्टेंट में एक क्वेश्चन बताया था सभी बच्चों को, आयरन मैन ऑफ इंडिया कौन है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। पंद्रह से बीस बार बताया, तब भी बच्चे गलत करके आए, तो दोस्तों इसमें हमारी कोई गलती नहीं होगी भाई, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं। और ये ग्राफ दोस्तों याद रखना है आपको बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है। इसकी पीडीएफ मिल जाएगी बच्चों, सभी देख लेना। भारतीय पुरातत्व पर्यवेक्षण का गठन किसने किया था, ये पूछा जा रहा है भाई। Who can situated the agree sorry archaeological supervision of India, किसने दोस्तों सिचुएटेड किया था या दोस्तों स्थापना की थी या गठन किया था? अलेक्जेंडर कनिंघम या दोस्तों विलियम जोन्स या जेम्स बेगेंस या दोस्तों N P Chakravarti. And which of the following is the right answer? Question number four आपकी स्क्रीन पर प्रॉपर डिस्प्ले हो रहा होगा। I hope so clear है सब कुछ। चलिए भाई option number A, option number A, option number A आ रहा है सभी बच्चों का। सर क्या AOC का यही लेवल है? इससे भी इजी लेवल आएगा, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। क्योंकि बच्चों AOC मटेरियल असिस्टेंट का ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम था और तब दोस्तों हमने जीके देखी थी ना उसकी, तो मतलब ऐसा हो गया था कि हाँ भाई ऐसे ऐसे लेवल का भी पेपर आ सकता है क्या, ठीक है। तो ये मत सोचो कि ज्यादा टफ लेवल का पेपर आएगा, बस इजी इजी जो क्वेश्चन है ना उन सभी जनरल क्वेश्चन को आप सभी को कवर करके चलना है कि छोटे छोटे क्वेश्चन आप सभी से ना छूटे भाई। ये सही ऑप्शन है। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर फोर का बात करूं यदि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सभी बता रहे हैं अलेक्जेंडर कनिंघम, तो यानी कि option number A is the right answer, ठीक है। आर्कियोलॉजिकल सुपरविजन ऑफ इंडिया की स्थापना दोस्तों किसने की थी? अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी। ऑप्शन नंबर ए एकदम सही है, ठीक है। कब की थी बच्चों? इन्होंने की थी अठारह सौ इकसठ के टाइम पीरियड में। यदि बच्चों मैं बात करूं इसका मुख्यालय कहां पर है, ये आप सभी मुझे बता पाएगा भाई कोई कि आर्कियोलॉजिकल सुपरविजन ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहां पर है? देखते हैं भाई कौन आंसर देगा। सेशन को सभी शेयर करते रहो जल्दी जल्दी, मैं पहले ही कह दे रहा हूं बच्चों सेशन में दम है, क्वेश्चन को छोड़ना मत। और पुराने जो आठ, आज आपका आठवां प्रैक्टिस सेट है, जो भी बच्चे नए जुड़ रहे हैं सभी जाकर साथ के साथ प्रैक्टिस सेट जरूर से देख लें, गलती मत करना, ठीक है। चलिए भाई, और रोजाना आपकी सेवन पी एम पर क्लासेस हो रही हैं दोस्तों। आज आपके लिए थोड़ी सी माफी है हमारी तरफ से, क्योंकि आपका नाइन पी एम वाला सेशन आज थोड़ा सा डिले हो चुका है दोस्तों, वो आपका कल होगा, आज नहीं हो पाएगा, ठीक है।
थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से बच्चों थोड़ा सा दिक्कत हो रही है, ठीक है। एट द टाइम पर बच्चों मैं आपको दूसरे वाईफाई से ये क्लासेस करा रहा हूँ, क्योंकि हमारे वाईफाई में थोड़ा सा आप सभी को पता है वाईफाई में दिक्कत हो जाती है दोस्तों, तो वही प्रॉब्लम चल रही है। बट मैं आपको दोस्तों ये क्लासेस मिस नहीं करने दूंगा। देहरादून, चलो भाई दिल्ली, एक बच्चे का आंसर आया दिल्ली, क्लियर है ना बच्चों? कहां पर है बच्चों? दिल्ली में है भाई आर्कियोलॉजिकल सुपरविजन ऑफ इंडिया। कहां पर बच्चों? दिल्ली में है। चले आगे, चले आगे आ चुका है क्वेश्चन नंबर फाइव। अब बच्चों ये जो क्वेश्चन है ना, ये मैंने इसीलिए सेट किया है ताकि दोस्तों आपके दिमाग में बैठ जाए कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। क्या आजादी के बाद भी कौन भारत का गवर्नर जनरल बना रहा था, ठीक है। Who was the making the governor general of India even after independence? आपको आज सारे क्वेश्चन लगभग मुझे लग रहा है कि गवर्नर जनरल पे ही डिपेंडेंट मिलेंगे या वायसराय पे डिपेंडेंट मिलेंगे। क्लियर? सभी जल्दी जल्दी बताओ बच्चों, ऑप्शन नंबर राइट, जल्दी जल्दी आंसर देते रहो तो फिर सेशन आपका जल्दी खत्म हो जाए भाई। एंड क्वेश्चन नंबर फाइव की यदि मैं बात करूं बच्चों, option number A is the right answer of this question, क्योंकि बाकी तो भाई इनमें से कोई सा भी है ही नहीं। विक्टर होप बिल्कुल नहीं है, फ्रीमैन फ्रीमैन थॉमस बिल्कुल नहीं है, आर्चीबोल्ड वेवेल बिल्कुल नहीं है, लो Mountbatten is the right answer, option number A बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, आगे आ चुका है क्वेश्चन नंबर सिक्स। निम्नलिखित में से भारत के सिविल सेवा का जनक किसे माना जाता है? Who among the following is the considered as the father of civil service of India? Fastly सभी बच्चे आंसर दे, लॉर्ड वेलेजली या वारेन हेस्टिंग्स, लॉर्ड कॉर्नवालिस या लॉर्ड विलियम बेंटिंक। देखते हैं भाई कौन कौन आंसर देगा। फास्टली सभी बच्चे आंसर दे और सेशन को शेयर करते रहे। हंड्रेड के आसपास सभी जल्दी जल्दी पहुंच जाओ भाई, जल्दी से शेयर करो भाई, ठीक है। और जो भी बच्चे नए जुड़ रहे हैं बच्चों, सेशन को शेयर करके चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि दोस्तों कल की आप क्लास मिस ना कर पाओ, ठीक है। Option number A, option number A, option number A. एक बच्चे का आया ऑप्शन नंबर सी, एक बच्चे का आया ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं भाई और कौन कौन आंसर कैसा। चलिए भाई, एंड मैं बच्चों बताने की बात करूं या मैं बताना चाहूं यानी कि भारत में सिविल सर्विस के जनक कौन है या बच्चों भारत में पुलिस के जनक कौन है, वही है दोस्तों जो सिविल सर्विस के जनक है वही दोस्तों भारत में पुलिस के भी जन्मदाता है और उसका राइट आंसर है लॉर्ड कॉर्नवालिस, यानी कि option number C is the right answer, ठीक है। और आप सभी को दोस्तों ये क्वेश्चन याद होना चाहिए, उंगलियों पर रटे होने चाहिए ऐसे क्वेश्चन, ठीक है ना बच्चों।
क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, who made the doctrine of lapse, यानी कि दोस्तों डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति जिसे बोला जाता है दोस्तों हड़प नीति, किसने बनाई थी? क्या बच्चों हड़प नीति, यदि हड़प नीति बोल लो या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स बोल लो बच्चों, किसने बनाई थी? लॉर्ड कर्जन ने, माउंटबेटन ने, डलहौजी ने या बच्चों क्लाइव ने? लॉर्ड कर्जन बच्चों कब? 1905 के आसपास बंगाल विभाजन के टाइम पीरियड पर बच्चों वायसराय कौन थे? लॉर्ड कर्जन थे। कब दोस्तों? बंगाल विभाजन के टाइम पीरियड पर। ठीक है, I hope so clear होगा बच्चों। चलो भाई जल्दी बताओ, लॉर्ड माउंटबेटन ये तो आप सभी को बता ही चुका हूं। लॉर्ड डलहौजी बच्चों अठारह में इनके टाइम पीरियड में बच्चों क्या भारत में ट्रेन की शुरुआत हुई थी, सबसे पहली बार रेल की शुरुआत लॉर्ड डलहौजी के ही टाइम पीरियड पर। ठीक है, एंड बच्चों मैं बात करूं इसका राइट आंसर आप सभी का आ चुका है। क्या लॉर्ड डलहौजी बच्चों क्या कहलाते हैं? हड़प नीति के जन्मदाता का कहलाते हैं, या बच्चों डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के इन्होंने ही बनाई थी बच्चों। किसने? लॉर्ड डलहौजी ने। क्लियर है ना क्वेश्चन नंबर सेवन सभी को? आगे चले भाई, चलो। और ये दोस्तों आपका एसएससी जेई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। चलो question number eight, question number eight क्या है? अठारह सौ सत्तावन में लंदन से प्रकाशित समाचार पत्र टाइम्स के संवाददाता कौन थे जिन्होंने लिखा था कि उत्तर भारत में कोई भी श्वेत व्यक्ति की कार को मैत्रीपूर्ण दृष्टि से नहीं देखता था या नहीं देखता है? क्वेश्चन का लेवल बहुत ही धमाकेदार है। यदि दोस्तों ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो चांसेस है आधे के सिर के ऊपर से ऐसे जाएगा जैसे हवा के तरीके से, ठीक है ना। बिल्कुल भाई बच्चा, आप सभी यदि आपका कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, बट ऐसा डाउट होना चाहिए जो लीगल डाउट हो, ठीक है, जिसका आंसर मैंने ना दिया हो पहले। बताओ जल्दी से दोस्तों, फास्टली सभी बच्चे बताओ भाई इसका राइट आंसर। क्वेश्चन मैंने पढ़ लिया है बच्चों, टॉप लेवल का क्वेश्चन है आपका, हार्ड लेवल का क्वेश्चन मैं कहना चाहूंगा। अठारह सौ सत्तावन के टाइम पीरियड में लंदन से प्रकाशित समाचार पत्र टाइम्स के संवाददाता कौन थे जिन्होंने लिखा था क्या बच्चों कि उत्तर भारत में कोई भी श्वेत व्यक्ति की कार को मैत्रीपूर्ण दृष्टि से नहीं देखता है? W H Russell, Robert Peel या ग्लैडस्टोन या दोस्तों पामस्टर्न। एंड मैं बच्चों बात करूं इसका राइट आंसर आप सभी का क्या होगा क्वेश्चन नंबर एट का, तो option number A W H Russell, W H Russell दोस्तों जो है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। और राहुल सहानी नाम से एक बच्चा है, बिल्कुल सही आंसर आया है एकदम, ठीक है, और सबसे पहले आंसर दिया है इन्होंने। ओमकार सिंह गौर भी है, इन्होंने एकदम सही आंसर दिया है, बहुत ही अच्छी बात है।
चलो भाई आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। भारत में प्रथम अफगान शासक के संस्थापक कौन थे, बताओ गाइस। एंड मैं बच्चों बात करूं, ऐसा क्वेश्चन आने के चांसेस है, संस्थापक आप सभी से हिस्ट्री के अंदर पूछ सकता है। यदि आपका मिडेवल हिस्ट्री की बात हुई ना बच्चों, तो संस्थापक आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। कैसे बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर दो सभी, ठीक है। भारत में प्रथम अफगान शासन के संस्थापक कौन थे, तो वो थे बच्चों शेरशाह सूरी, ठीक है। कौन थे? शेरशाह सूरी। यदि मैं शेरशाह सूरी की बात करूं बच्चों, इनका मकबरा कहां पर है शेरशाह सूरी का, तो वो है दोस्तों सासाराम बिहार में। कहां पर है? सासाराम बिहार में। और बच्चों इन्होंने ही क्या जीटी रोड का निर्माण भी कराया है, जिसे क्या कहते हैं बच्चों, ग्रांड ट्रैक रोड कहा जाता है। उसके दोस्तों जन्मदाता भी यही है भाई। चलो आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर है, क्या है? बंगाल सती विनियमन अठारह सौ उनतीस भारत के किस गवर्नर जनरल द्वारा लाया गया था? फास्टली बताओ भाई। बंगाल जो आपका सती जो दोस्तों नियम आया था अठारह सौ उनतीस के टाइम पीरियड पे, भारत के किस गवर्नर जनरल द्वारा लाया गया था? एडवर्ड लो या लॉर्ड विलियम बेंटिंक या दोस्तों सर हेनरी हॉर्डिंग या बच्चों विलियम बटरवर्थ बेले। और एनटीपीसी का क्वेश्चन है भैया। एंड मैं बच्चों बात करूं इसका राइट आंसर क्या होगा, आप सभी जल्दी जल्दी आंसर दें और मैं भी दोस्तों सेशन को फास्ट करने की कोशिश करता हूं। एंड क्वेश्चन नंबर टेन का आप सभी का राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, लॉर्ड विलियम बेंटिंक, ठीक है। सती प्रथा का अंत बच्चों इन्हीं के टाइम पीरियड पर हुआ था। यदि क्वेश्चन पूछा जाए सती प्रथा का अंत कब हुआ था बच्चों, तो अठारह सौ उनतीस के टाइम पीरियड पर बच्चों किन किन कौन कौन थे, एक तो राजा राम मोहन राय जी का नाम आता है, ठीक है, राजा राम मोहन राय, एंड बच्चों दूसरे थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक। क्लियर? चलो भाई I hope so clear होगा। And option number B is the right answer. Question number eleven आपकी स्क्रीन पर है। किस गवर्नर जनरल के समय भारत का स्वतंत्रता संघर्ष सिपाही विद्रोह हुआ था? आज का दोस्तों सेशन ये लगा लो कि आपका इजी लेवल का है सारा, ठीक है। कैसा है भाई? इजी लेवल का आज का आपका सेशन है। तो किस गवर्नर जनरल के टाइम पीरियड पर भारत का पहला स्वतंत्रता संघर्ष विद्रोह हुआ था, बताओ भाई जल्दी से, जो अठारह सौ सत्तावन के टाइम पीरियड का था बच्चों। और मैंने आप सभी को बता दिया था कि इनके टाइम पीरियड पर भारत के गवर्नर जनरल कौन थे, जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है। और बच्चों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को ही, ठीक है, क्या क्या नाम दिया गया था, ये क्वेश्चन कई बार पूछे जा चुके हैं। कैसे दोस्तों? इसे कहा गया था भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम, भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम, ठीक है। अब बच्चों ये किसने कहा था, ये कथन किसने कहा था, ये पूछा जाता है। दूसरा कथन क्या था बच्चों, यह राष्ट्रीय विद्रोह था, यह राष्ट्रीय विद्रोह था, ठीक है, ये भी एक कथन है, ये भी कहा गया था। और तीसरा बच्चों मैं कथन की बात करूं, यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था, यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था। अब ये बच्चों क्वेश्चन पूछे हुए हैं इनके दोस्तों, मतलब ये कथन किनके द्वारा कहे गए थे ये बताया जाता है, ठीक है, ये आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जल्दी जल्दी मुझे बताओ भाई, ठीक है। चलो भाई, उस टाइम पर लॉर्ड कैनिंग थे, क्लियर है, option number D is the right answer. And मैं बच्चों बात करूं, भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम था, ये कहा था किसने? वी डी सावरकर ने। किसने बच्चों कहा था जल्दी से बताओ सभी? वी डी सावरकर ने। चलो, एंड यह राष्ट्रीय विद्रोह था बच्चों, ये कहा था डिजराइली ने। एंड आगे बात करूं बच्चों, यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था, ये किसने कहा था? ये कहा था जॉन लॉरेंस ने, और इनके साथ थे बच्चों सिले भी, जॉन लॉरेंस एंड सिले, इन दोनों ने कहा था। और यह क्वेश्चन आप सभी के कई बार पूछे जा चुके हैं। आगे चलता हूं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपकी स्क्रीन पर डिस्प्ले है। भारत के गवर्नर जनरल, ओ बेटा सेकंड, ठीक है, क्या बच्चों भारत के गवर्नर जनरल के रूप में लुइस माउंटबेटन की जगह किसने ली थी? अब ये दोस्तों क्वेश्चन थोड़ा सा तो घुमा के पूछा गया है, बट लेवल वही है, यानी कि क्वेश्चन का लेवल वही है और क्वेश्चन का पैटर्न भी वही है, थोड़ा सा चेंज हो चुका है। सभी बच्चे आंसर देना। आगे चलता हूँ क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। पहला हिंदी अखबार जो 30 मई 1826 को शुरू किया गया था, यह दिन हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इस अखबार का नाम क्या था? बच्चों क्वेश्चन का लेवल बहुत ही अच्छा है, ठीक है, इजी लेवल के क्वेश्चन भी है और हार्ड लेवल के क्वेश्चन भी आप सभी के। ऑप्शन नंबर डी बच्चे आंसर दे रहे हैं, यानी कि क्या श्री राजगोपालाचारी, बिल्कुल सही बात है भाई, Chakravarti Rajagopalachari is the right answer. बच्चों लुइस माउंटबेटन की जगह उन्होंने ही ली थी। आगे मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर तेरह आपकी स्क्रीन पर है। तीस मई 1826 को पहला हिंदी अखबार शुरू किया गया था और इस दिन को दोस्तों हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह अखबार का नाम क्या था बच्चों? बंगाल गजट, अमर उजाला, उद्दंत उद्दंत मार्तंड, सॉरी उदंत मार्तंड या दोस्तों समाचार सुधा वर्षन। कुछ कह रहे हैं बंगाल गजट, चलिए भाई ऑप्शन नंबर डी भी आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए भी आ रहा है। एंड मैं बच्चों यदि बताना चाहूं आप सभी को क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर क्या होगा बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर तेरह का मेरे अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा उदंत मार्तंड, ठीक है ना, यानी कि option number C Udant Martand बच्चों क्या पहला हिंदी अखबार था। कब चलाया गया था बच्चों? 1826 के टाइम पीरियड पर, 30 मई और लगा लो, क्लियर। एंड बच्चों इसी के दिन ही यानी कि 30 मई को बच्चों क्या हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में मनाया जाता है। बिल्कुल Muni Prasad Tiwari ji option number C is the right answer. जो भी बच्चे कह रहे हैं बंगाल गजट, सभी थोड़ा सा अच्छे लेवल के क्वेश्चन को अच्छे तरीके से आंसर देने की कोशिश करें, ठीक है। स्वतंत्रता संग्राम में मदद करने के लिए लोकमान्य तिलक द्वारा कौन सा अखबार शुरू किया गया था, यानी which newspaper was started by Lokmanya Tilak to help in the freedom struggle.
बताओ भाई, केसरी या अमृत बाजार पत्रकारी पत्रिका या दोस्तों गदर या हरिजन, कौन सा दोस्तों अखबार स्टार्ट किया गया था लोकमान्य तिलक द्वारा? एंड यूपी ट्रिपल एस का दोस्तों क्वेश्चन है ये, केसरी। चलो भाई सभी बच्चे कह रहे हैं option number A Kesari, Kesari अखबार स्टार्ट किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 14 का दोस्तों सही जवाब आ चुका है, केसरी अखबार ही स्टार्ट किया गया था लोकमान्य तिलक द्वारा। क्लियर है ना क्वेश्चन नंबर 14? ठीक है, चलो भाई आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 आपकी स्क्रीन पर है, किसे father of India civil India services कहा जाता है? फादर ऑफ इंडिया सर्विसेज पूछने का तरीका अलग, बस क्वेश्चन का लेवल वही। Who is called father of India services? Fastly सभी बच्चे आंसर दे दो भाई। एसएससी सीएचएसएल एग्जाम का क्वेश्चन है ये। पंडित जवाहरलाल नेहरू को या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, लॉर्ड कॉर्नवालिस को या सरदार वल्लभ भाई पटेल को, जिन्हें दोस्तों क्या कहा जाता है? आयरन मैन ऑफ इंडिया। ठीक है, एंड स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में कई बार बता चुका हूं। मुझे बच्चों ये बताओ, स्टैचू ऑफ पीस कहां पर है? स्टैचू ऑफ पीस कहां पर है बच्चों? स्टैचू ऑफ यूनिटी का बारे में आप सभी को मैं बता चुका हूं। एक सौ बयासी मीटर ऊंची है, केवड़िया गुजरात में है, नर्मदा नदी के किनारे है, साधुबेट द्वीप पर है, राम सुतार उसके वास्तुकार थे। मुझे स्टैचू ऑफ पीस के बारे में बताओ भाई तुम कहां पर है ये, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर बच्चों यदि मैं बात करूं, option number C is the right answer. बिल्कुल करेक्ट आंसर सभी का आना चाहिए। आज का तो दोस्तों लेवल है वो इजी है। चलो भाई इजी लेवल है बच्चों, सभी बच्चे जल्दी जल्दी आंसर दो और सेशन को खत्म करते हैं फास्टली, ठीक है। एंड 9 पीएम वाला बच्चों आज का आपका सेशन नहीं हो पाएगा, बट मैं दोस्तों आप सभी के लिए एक सेशन लेकर आ रहा हूं, उसको सभी बच्चे देख लेना। क्या बच्चों रिकॉर्डेड सेशन होगा प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बारे में, ठीक है। एक तो प्रीवियस ईयर कट ऑफ बताई जाएगी उसमें जो 2018 के में लगी थी बच्चों, किसकी, ट्रेड्समैन मेट की। आगे मैं बात करूं बच्चों, इसमें मैं आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ 2022 भी बता दूंगा, ठीक है, सॉरी 2023 की। एंड बच्चों सेफ स्कोर बताऊंगा कि आपको क्या रखना है, क्लियर। एंड आगे दोस्तों आपका क्या बच जाता है, चांसेस क्या है दोस्तों एग्जाम होने के, ठीक है। ये चार बातें दोस्तों मैं आप सभी के लिए एक पर्टिकुलर सेशन में लेकर आ रहा हूं। इस सेशन के बाद सभी बच्चे उस सेशन को रिकॉर्डेड आएगा दोस्तों, देख लेना और सपोर्ट करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि सभी बच्चों को पता चल जाए ये सारी चीजें, ठीक है। एंड बच्चों प्रीवियस ईयर कट ऑफ जरूर से देखना, उसी के अकॉर्डिंग आप सभी अंदाजा लगा पाएंगे भाई। चलो किसी भी बच्चे का आंसर नहीं आया भाई, स्टैचू ऑफ पीस कहां पर है, कहां पर है बच्चों? ये है पाली राजस्थान में, क्लियर है ना। स्टैचू ऑफ पीस कहां पर है? ये है पाली राजस्थान में। और ये दोस्तों बहुत ही ओल्ड क्वेश्चन है, बट आपने इसका भी आंसर नहीं दिया तो यानी कि आप सभी को नहीं पता था भाई। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16, क्या है? भारतीय स्वतंत्रता के दौरान समाचार पत्र यंग इंडिया को किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? कौन सा समाचार पत्र बच्चों? यंग इंडिया।
फास्टली सभी बच्चे आंसर दे भाई, ठीक है। एंड आज दोस्तों आपका ये मॉडर्न हिस्ट्री का अच्छे लेवल का सेशन हो चुका है। वीडियो बच्चों आप सभी का अपलोड हो जाएगा साढ़े आठ बजे के आसपास, ठीक है। कब होगा? साढ़े आठ बजे के आसपास। प्रीवियस ईयर कट ऑफ सभी बच्चे देख लेना और उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों अपनी नई कट ऑफ का अंदाजा लगा लेना बच्चों, ठीक है। चलो भाई, यंग इंडिया समाचार पत्र के संपादक कौन है? फास्टली बताओ। बी आर अंबेडकर, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी या जवाहरलाल नेहरू? बच्चों का आंसर आ रहा है सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर सोलह का मेरे अकॉर्डिंग बच्चों राइट आंसर क्या होगा? एम गांधी, यानी कि महात्मा गांधी बच्चों, ठीक है। एंड बच्चों मैं बात करूं इनके द्वारा आईएनसी के कौन से कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी, कोई मुझे बताओ भाई, आपसे पूछ चुका हूं बच्चों मैं, इनके द्वारा कौन से अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी। एंड बच्चों इनकी एक पुस्तक भी है, क्या? एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, यानी कि दोस्तों क्या? जातियों का अंत, जातियों का अंत बच्चों इन्हीं की है। एंड एक्सपेरिमेंटल विद ट्रूथ बच्चों वो भी इन्हीं की है, ठीक है ना। एक्सपेरिमेंटल विद ट्रूथ, सत्य की खोज, इसको बोला जाता है बच्चों सत्य की खोज। ये भी दोस्तों पुस्तक इन्हीं की है, जरा सभी बच्चे ध्यान रखना, ठीक है ना। और करंट के टच में रहो थोड़ा बहुत बच्चों। सर मैं नया हूं, आदर्श गुप्ता जी आपका welcome है, ठीक है। एंड बच्चों ये आप ये I hope so clear हो चुका होगा। दो क्वेश्चन मैंने आप सभी को बता दिए हैं। एक तो दोस्तों क्या एनिहिलेशन ऑफ कास्ट बच्चों ये बुक किनकी है? महात्मा गांधी की। एंड एक्सपेरिमेंटल विद ट्रूथ बच्चों ये भी किसकी है? महात्मा गांधी की है। और महात्मा गांधी ने बच्चों दो हजार सॉरी उन्नीस सौ चौबीस के कर्नाटक में है दोस्तों बेलगाम, कौन सा बच्चों स्थान? बेलगाम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, ठीक है। कर्नाटक, कर्नाटक में है दोस्तों ये अधि मतलब बेलगाम कर्नाटक में है। बाकी दोस्तों ये कौन सा था? बेलगाम अधिवेशन था उन्नीस सौ चौबीस वाला। बिल्कुल भाई सभी का सही आंसर आया है बच्चों। यदि मैं बात करूं महात्मा गांधी द्वारा भारत में सबसे पहला सत्याग्रह की बात करूं, ठीक है, कब बच्चों? नौ जनवरी, नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को महात्मा गांधी जी भारत आए थे। और नौ जनवरी को बच्चों क्या प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में बच्चों मनाया जाता है। नौ जनवरी को उन्नीस सौ पंद्रह को महात्मा गांधी जी भारत आए थे। क्लियर है ना। आगे बात करो बच्चों, इनका सत्याग्रह सबसे पहला उन्नीस सौ सत्रह का, कौन सा? चंपारण। एंड चंपारण सत्याग्रह बच्चों किससे संबंधित था? नील की खेती से। एक बच्चा कह रहा है भाई कुछ समझ में नहीं आता है बच्चों, सचिन रावत जी यदि आपकी समझ में नहीं आ रहा है तो दोस्तों आप किसी अदर क्या प्लेटफॉर्म को फॉलो कर सकते हैं, ये डिपेंडेंट नहीं है, ये आपके लिए कंपलसरी नहीं है कि आपको मजबूरी में बांध दिया गया है कि आप यहीं से पढ़ो, ठीक है। बाकी यदि दोस्तों आपको एग्जाम टारगेटेड पढ़ना है, क्योंकि मैं आप सभी को बता चुका हूँ सेवेंटी फाइव परसेंट मैं आपके क्वेश्चन इसमें से पास होने की कोशिश करूंगा। अब दोस्तों आप सभी अगर दोस्तों पढ़ने के माइंड से होगा तो आप सभी को सारा कुछ समझ में आएगा भाई।
ठीक है ना। नील की खेती से संबंधित था बच्चों ये 1917 वाला चंपारण सत्याग्रह। अब यदि मैं महात्मा गांधी द्वारा बच्चों आंदोलन की बात करूं तो सबसे पहले 1920 में चलाया गया था, ठीक है। उसके बाद बच्चों 1930 में चलाया गया था, उसके बाद बच्चों 1942 में चलाया गया था। अब यदि मैं पहले की बात करूं बच्चों, ये था असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन मैं प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूं बच्चों, सभी देख लेना। दूसरा बच्चों क्या चलाया गया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, ये दूसरे वाला था। और थर्ड वाला बच्चों क्या था, भारत छोड़ो आंदोलन। क्लियर? चलो भाई, I hope so बच्चों क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। आगे चले भाई, एक बार देख लेता हूं बच्चों। एक बच्चा कह रहा है कि आज लाइक नहीं किए बच्चों ने। <clears throat> अगर ऐसा हुआ कि लाइक नहीं किए तो दोस्तों मोहब्बत में कमी हो जाएगी भाई। 35 लाइक हुए हैं केवल बच्चों, तो यानी कि दोस्तों आप कमी तो कर रहे हो थोड़ी सी, ठीक है ना। तो जल्दी से दोस्तों लाइक कर दो सभी बच्चे, जाकर 50 करो भाई इन्हें। चलो भाई आगे बात करो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 17 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। महात्मा गांधी को दक्षिण अफ्रीका में एम्बुलेंस सेवाओं में उनके योगदान के लिए अंग्रेजों के केसर ए हिंदी की उपाधि पदक से सम्मानित किया गया था। जल्दी से बताओ भाई, वो कौन से अंग्रेज थे बच्चों जिन्होंने महात्मा गांधी को केसर ए हिंद की उपाधि दी थी? और बच्चों यही वो उपाधि है जो जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, क्या बच्चों जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, आप सभी को पता है। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो 13 अप्रैल 1919 का था बच्चों, उसके बाद क्या कर दिया गया था बच्चों, इस उपाधि को त्याग दिया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। क्लियर है ना। और रविंद्रनाथ टैगोर ने बच्चों क्या कर दिया था, नाइट हुड की उपाधि त्याग दी थी। किसके बाद, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद भाई। एंड मैं बच्चों बात करूं किसने उपाधि दी थी भाई, बिल्कुल बच्चों निखिल कुमार जी कह रहे हैं पढ़ना सर हमें है, बस आप पढ़ाओ भाई, ठीक है ना। तो यही दोस्तों माइंड की मेंटालिटी होनी चाहिए, समझ में आया। कौन थे बच्चों वो, क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर है बच्चों आपका सभी का क्या, लॉर्ड हार्डिंग, ठीक है ना बच्चों। लॉर्ड हार्डिंग नहीं बच्चों क्या महात्मा गांधी को किसकी, केसर हिंद की उपाधि दी थी भाई। क्लियर है ना बच्चों। लॉर्ड हार्डिंग की बात करूं यदि बच्चों, लॉर्ड हार्डिंग 1911 के टाइम में क्या हुआ था दोस्तों, दिल्ली दरवाजा लगा था भाई 1911 के टाइम में दोस्तों। क्या राजधानी लखनऊ से दिल्ली स्थानांतरित हुई थी, आप सभी को पता है। तो उस टाइम पीरियड में बच्चों क्या वायसराय कौन थे, तो ये थे लॉर्ड हार्डिंग। क्लियर है ना, ये भी याद रखना भाई। और 1905 में बच्चों कौन थे, ये थे दोस्तों आपके क्या, लॉर्ड कर्जन। दोस्तों बंगाल विभाजन की घोषणा हुई थी 1905 में भाई, क्लियर है ना, ये आप सभी को पता है। और रद्द कर दिया गया था बच्चों 1911 में। और 1912 में बच्चों क्या राजधानी दिल्ली स्थानांतरित हुई थी। और 1907 में बच्चों सूरत अधिवेशन हुआ था, क्लियर है ना। सूरत अधिवेशन में बच्चों क्या हुआ था, नरम दल और गरम दल अलग हो गए थे, नरम दल और गरम दल अलग हो गए थे।
अब दोस्तों मैं आपको हिस्ट्री का रिवीजन करा रहा हूँ। एंड आगे बात करो बच्चों 1915 में महात्मा गांधी जी भारत आ गए थे। 1917 में आपका क्या हुआ था बच्चों, चंपारण सत्याग्रह हुआ था। और 1916 में, 1916 में बच्चों क्या हुआ था, एक अधिवेशन हुआ था, शायद मुझे लग रहा है लखनऊ अधिवेशन था, लखनऊ का था या बच्चों कानपुर अधिवेशन था, लखनऊ या कानपुर मुझे बताओ भाई, 1916 वाला। इसमें क्या हुआ था बच्चों, जो नरम दल और गरम दल 1907 में अलग हो गए थे, वो दोस्तों मिल गए थे, यानी कि उनका क्या हो गया था, मिलन हो गया था। क्लियर है ना। और बच्चों I hope so ये लखनऊ अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता किसने की थी, अंबिका चरण मजमूदार ने। ये मुझे याद है भाई, अंबिका चरण मजमूदार ने दोस्तों क्या अध्यक्षता की थी। अब बच्चों मैंने आप सभी को हिस्ट्री का प्रॉपर रिवीजन करा दिया है थोड़ा सा। इसके बाद बच्चों आप सभी को पता है चोरा चोरी चोरा घटना हुई थी, ठीक है। एंड काकोरी ट्रेन डकैती हुई थी उसके बाद 1925 में, और चौरी चौरा घटना 1922 की है। 1920 का असहयोग आंदोलन है। 1930 में चंपारण सत्याग्रह हुआ था, बारदोली सत्याग्रह हुआ था दोस्तों 1928 में। क्लियर, चलो भाई। एंड उसके बाद बच्चों क्या हुआ था, आपका गोलमेज सम्मेलन हुए थे। उसके बाद बच्चों आप सभी का कैबिनेट मिशन आया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आजाद हो चुका था। क्लियर। अंबिका चरण मजमूदार, बिल्कुल भाई लखनऊ अधिवेशन था, एक बच्चा कह रहा है, यही कंफ्यूजन था बच्चों, बस थोड़ा सा आपने क्लियर कर दिया है। लखनऊ अधिवेशन था 1916 वाला, जिसमें दोस्तों क्या नरम दल और गरम दल एक हो गए थे। आगे चलते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर 18, वह व्यक्ति जिसे गुरुदेव के नाम से जाना जाता है। चलो बच्चों मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं भाई, 1930 के टाइम पीरियड में क्या, या 1929 के टाइम पीरियड में बच्चों भारत के वायसराय कौन थे? कोई बच्चा मुझे बताए भाई, ठीक है। 1930 या 1929 के टाइम पीरियड पर क्या बच्चों भारत के वायसराय कौन थे? 1911 में एक बच्चा बता रहा है कि मुझे 1911 में कलकत्ता से राजधानी दिल्ली ट्रांसफर हुई थी। बच्चों जो अच्छे तरीके से लिखित रूप में, लिखित रूप में हुई थी वो 1912 में हुई थी, ये आप सभी चेक कर सकते हैं। क्लियर है ना। एंड मैं बात करूं बच्चों गुरुदेव के रूप में किन्हें जाना जाता है, रविंद्रनाथ टैगोर को। और दोस्तों उपाधि आती है AOC मटेरियल असिस्टेंट में, आयरन मैन ऑफ इंडिया आ चुका है, तो चांसेस बन सक-, बन सकते हैं बच्चों गुरुदेव वाली उपाधि इस बार पूछी जा सके। क्लियर है ना। तो क्वेश्चन कोई भी मत छोड़ना। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 क्या है बच्चों, रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? लो भाई ये बच्चों थोड़ा सा मतलब है तो क्वेश्चन वही, बट थोड़ा सा चेंज हो गया, कोई बात नहीं भाई। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर सभी दो भाई। बच्चों दो उपाधियों में चेंज किया गया था। अब मैं यदि आपको पहले आंसर दो then मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। रविंद्रनाथ टैगोर, मैं आर एंड टी लिख रहा हूं साइड में, ठीक है, लॉर्ड इरविन। चलो भाई कोई और बच्चा जल्दी से बताओ भाई, कोई और बच्चा हो फास्टली बताओ मुझे। 1930 या 1929 के टाइम पीरियड पर बच्चों वायसराय कौन थे? एक बच्चे ने आंसर दिया है लॉर्ड इरविन।
चलो भाई बिल्कुल बच्चों आंसर आ चुका है, दो बच्चों का आ चुका है, अमन शर्मा का भी आ चुका है। तो क्या थे बच्चों 1930 के टाइम पीरियड पर लॉर्ड इरविन थे, ठीक है ना, क्लियर। चलो भाई ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं, यानी लाला लाजपत राय। एंड मैं बच्चों बात करूं किसने, एक तो थे दोस्तों महात्मा गांधी, ठीक है बच्चों महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ टैगोर को किसकी उपाधि दी थी? गुरुदेव की, क्लियर। एंड बच्चों वापस में ही रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को किसकी उपाधि दी थी? तो दोस्तों ये दी गई थी किसकी? महात्मा की, यानी कि बदला तुरंत के तुरंत उतार दिया था भाई। बिल्कुल भाई 1912 में बच्चों राजधानी ट्रांसफर की गई थी, थोड़ा सा अच्छे से पढ़ा करें भाई, ठीक है। गुरुदेव की उपाधि दोस्तों और महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ टैगोर को दी थी, और दोस्तों अपोजिट में ही रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि दी थी। क्लियर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपकी स्क्रीन पर है। और बच्चों मैं आप सभी के सभी से कहना चाह रहा हूँ, जो भी बच्चे नए हैं ना, तो सभी बच्चे जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। हमें इंतजार है बच्चों सिक्सटी के का, बस सिक्सटी के में बच्चों लगभग एक हज़ार के आसपास या एक या पंद्रह सौ के आसपास ही बच्चे कम हैं, तो जल्दी जल्दी सभी बच्चे ज्वाइन हो जाओ और जल्दी से भाई सिक्सटी के कराओ, ठीक है ना, फास्टली कराना सभी बच्चे। तो इसलिए बच्चों हमारी भी थोड़ी सी चॉइस है, तो हमारा भी टारगेट आप सभी पूरा कराओ भाई, जिससे दोस्तों अच्छा लगे कि हाँ भाई बच्चे हमारे समझदार हैं भाई, ठीक है। चलिए भाई एंड बच्चों मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर आपका बीस, खाद्य और कृषि संगठन यानी एफ ए ओ की स्थापना कब की गई थी? ठीक है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर आ चुका है 1945 में या 1948 में या 1944 में या 1950 में। एसएससी सीजीएल टायर वन का क्वेश्चन है, clear. F A O food and agriculture organisation, जिसका बच्चों हेडक्वार्टर की बात करूं तो ये कहां पर है? रोम इटली में। क्लियर है ना बच्चों, रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर है एफ ए ओ का। I hope so clear हो चुका होगा बच्चों। एंड यदि मैं बात करूं बच्चों ये खाद्य से बात हुई है तो यानी कि विश्व खाद्य दिवस, विश्व खाद्य दिवस बच्चों कब मनाया जाता है? कोई मुझे बताएगा भाई वर्ल्ड फूड डे कब मनाया जाता है? किसी को यदि याद हो तो बच्चों वर्ल्ड फूड डे कब मनाया जाता है? फास्टली सभी बच्चे आंसर दो भाई। रोम इटली में बच्चों इसका हेडक्वार्टर है, सभी ध्यान रखना। और बच्चों इसकी स्थापना कब हुई थी भाई? 1945 में हुई थी। सभी बच्चे का आंसर आ रहा है, ठीक है। क्या बच्चों स्थापना हुई थी इसकी कहाँ? 1945 में। और एक चीज और याद रखना, 1945 के साथ सभी बच्चे लगा लो क्या, 16 अक्टूबर, 16 अक्टूबर 1945। तो इसी से ही दोस्तों आप सभी को क्लियर हो जाना चाहिए कि क्या बच्चों विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है, 16 अक्टूबर को, ठीक है। सभी बच्चे ध्यान रखना भाई। And option number D is the right answer, ठीक है। चलो बच्चों, अब यदि मैं बच्चों बात करूं आप सभी से, एक तो बच्चों दिन याद करने की मैं ट्रिक बता रहा हूं आप सभी को, डे कैसे याद करने का तरीका क्या होता है बच्चों। यदि मैं बात करूं बच्चों, एक तो है सीरीज बना लो अपनी डे याद करने की। जैसे बात करूं बच्चों 22 की सीरीज है, ठीक है ना। 22 की सीरीज क्या है बच्चों, एक तो है 22 मार्च, एक है बच्चों 22 अप्रैल, एक है बच्चों 22 आपका अप्रैल मई। अब बच्चों ये जो डे है ना, इन्हें आपके दिमाग में रटे होने चाहिए, सीरीज बना के याद करोगे तो जल्दी याद हो जाएगा। जैसे बच्चों मैं बात करूं 16 सितंबर, ठीक है, और 16 अक्टूबर, जो जस्ट मैंने अभी आपको बताया है बच्चों, ठीक है। यदि बात करूं बच्चों 16 अक्टूबर को क्या मनाया जाता है, विश्व खाद्य दिवस। ये मैं आपको दिनों को याद करने की ट्रिक बता रहा हूं। एंड बच्चों यदि मैं बात करूं 22 मार्च को क्या मनाया जाता है, 22 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, 22 मई को क्या मनाया जाता है, ये सीधा सीधा है, ठीक है ना। एक बच्चे का आंसर आया 22 मार्च को जल दिवस। लो भाई, यदि दोस्तों जल दिवस मनाया जा रहा है, अगला क्या है, पृथ्वी दिवस, ठीक है, क्लियर। और बच्चों 22 मई जैव विविधता दिवस, clear, biodiversity day. I hope so clear हो चुका होगा बच्चों। मैं सही से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये दोस्तों मेरी क्या दोस्तों यानी कि लग रहा है मुझे। आगे चले बच्चों, अब यदि मैं बात करूं बच्चों 16 सितंबर को कौन सा डे मनाया जाता है, जल्दी सभी बताओ भाई मुझे। तो दोस्तों पेयर बना के याद करना। यदि दोस्तों 10 दिसंबर को कोई चीज मनाई जा रही है हिंदी दिवस के रूप में, तो दोस्तों आगे राष्ट्रीय कब आ रहा है और अंतर्राष्ट्रीय कब आ रहा है, ऐसे याद करने की कोशिश करोगे तो दोस्तों आप सभी सारे डेज याद कर लोगे। मैं आप सभी को दोस्तों दावा कर रहा हूँ, ठीक है। एंड 16 सितंबर को बच्चों कौन सा दिवस मनाया जाता है, अभी किसी का आंसर नहीं आया बच्चों। 14 फरवरी, अब बच्चों हाँ ये भी याद रखना भाई, 14 फरवरी, 14 फरवरी को बच्चों दो डे डिफाइंड है, आप सभी को पता है। बट दोस्तों आप कौन है भाई, आप तैयारी कर रहे हैं army की, तो एक भी बच्चा दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग क्या ये वैलेंटाइन डे नहीं मनाएगा बच्चों। क्या है, आप सभी का ब्लैक डे है, क्लियर है ना। और यही दोस्तों आप सभी की माइंड की मेंटालिटी मेरे अकॉर्डिंग होनी चाहिए, क्योंकि आप फौजी हैं, देश को सम्मान दे दोस्तों, फालतू की चीजों को सम्मान ना ही दे भाई। आदर्श गुप्ता जी कह रहे हैं एसएससी एमटीएस की तैयारी करो, बहुत ही अच्छी बात है बच्चों। यदि आप एक अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो दोस्तों I hope so आप इस एग्जाम को ईजी तरीके से निकाल दोगे बच्चों। वैलेंटाइन डे एक बच्चा अब भी कह रहा है, मतलब army से दोस्तों मोहब्बत नहीं है तुम्हें। चलो आगे आपका स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है, क्या है बच्चों, 21वां, भारत की आजादी की लड़ाई के दौरान करो या मरो का नारा किसने दिया था? वैलेंटाइन डे तो आप और कभी भी मना सकते हो बच्चों, ठीक है ना।
चलो भाई, क्या बच्चों, who gave the slogan of do or die during the freedom struggle of India? अब आप सभी को पता होना चाहिए बच्चों, करो या मरो का नाना, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन के टाइम पीरियड पर बच्चों 1942 में ये हुआ था शुरुआत, किनके द्वारा, एम गांधी के द्वारा, ये मैं आप सभी को बता चुका हूँ, यानी कि option number C is the right answer. और ये दोस्तों आपका सेशन किससे रिलेटेड हो गया, ये आपका मॉडर्न इंडिया से रिलेटेड सेशन हो, हो चुका है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 22 क्या है बच्चों, किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। अब ऐसे क्वेश्चन भी आएंगे, एक बात ध्यान रखना बच्चों, यदि आपके 50 क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं ना, तो मैं सिंपल सिंपल सा आप सभी को बता दूं कि कितने लगभग दोस्तों बच्चों आपके 25 प्लस क्वेश्चन ऐसे होंगे जो इजी लेवल के होंगे, ठीक है। करंट अफेयर्स को अलग हटा के कह रहा हूं, कह रहा हूं मैं, जो ज्योग्राफी, हिस्ट्री आपका दोस्तों पॉलिटी वगैरह के हैं, 25 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो इजी होंगे। अब यदि दोस्तों आपने जर्नल क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं कर रखी होगी ना, तो दोस्तों आप इन्हें भी नहीं कर पाओगे, ठीक है। बस यही आप सभी को ध्यान रखना है बच्चों। सभी बच्चे कह रहे हैं कि सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, चलो भाई option number D is the right answer. आगे चलते हैं। अब ये जो दोस्तों क्वेश्चन है ना, ये आप सभी के सभी को बताना है क्योंकि क्वेश्चन का लेवल थोड़ा अच्छा है। ऐसे जियो जैसे कि यह आपका आखिरी दिन है, ऐसे सीखो कि आप हमेशा जीवित रहेंगे, यह शब्द किसके द्वारा कहे गए थे, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं भाई। चलो बच्चों आंसर दो सभी, यानी कि live as if it is your last day, learn as if you will live forever. किसके द्वारा बच्चों ये स्लोगन कहा गया था? Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, APJ Abdul Kalam, missile man of India या चाणक्य द्वारा? Option number D, option number C बच्चों का आ रहा है। चलो भाई, कुछ का ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, कुछ का ऑप्शन नंबर सी आ रहा है। एंड मैं बच्चों बात करूं, राइट आंसर अभी तक किसी का भी नहीं आया, ठीक है। सभी बच्चे सेशन को लाइक करके जाएंगे और बच्चों अपने दोस्तों के बीच में शेयर करके जाएंगे। कुछ कह रहे हैं एपीजे अब्दुल कलाम और कुछ कह रहे हैं बच्चों क्या, चाणक्य। और यदि मैं बच्चों बात करूं ऐसे जियो की जैसे ये आपका आखिरी दिन हो और ऐसे सीखो कि आप हमेशा जीवित रहोगे, ये दोस्तों किसका स्लोगन है? महात्मा गांधी का, ठीक है ना। यानी कि option number A is the right answer. किसी ने भी नहीं सोचा कि हाँ भाई ऑप्शन नंबर ए सही हो हो सकता है। एक बच्चे का आंसर आया केवल रामू कुमार का, ठीक है। चलो भाई question number 24, Bismarck of India. बच्चों इस क्वेश्चन को मैं बता दे रहा हूँ, स्टार लगा लो, ठीक है, इस क्वेश्चन को स्टार लगा लो। बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, ये मैं दोस्तों आपको बता रहा हूँ, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है फिफ्टी परसेंट आपके एग्जाम में आने के, ठीक है भाई। फायरमैन ट्रेडमैन में बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? और बच्चों आप सभी को पता है नाइट एंगल ऑफ इंडिया, Nightingale of India Sarojini Naidu, ठीक है। चलो भाई आगे मैं बात करूं बच्चों, सरदार वल्लभ भाई पटेल को क्या कहा जाता है बच्चों? आयरन मैन, ठीक है। एंड मुझे बताना बच्चों, आपको आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं भाई मैं, क्या पंजाब केसरी किन्हें कहा जाता है? क्या पंजाब केसरी किन्हें कहा जाता है? चलो भाई बिस्मार्क ऑफ इंडिया बच्चों किन्हें कहा जाता है, इसकी बात की जाए तो दोस्तों इसका right answer option number B काफी बच्चे बता रहे हैं और option number B is the right answer. यदि बच्चों मैं बात करूं सरदार वल्लभ भाई पटेल की, तो सरदार की उपाधि बच्चों, सॉरी सरदार की उपाधि बच्चों कब मिली थी? 1928 में बच्चों। क्या था? बारदोली सत्याग्रह, ठीक है बच्चों। कौन सा सत्याग्रह था? बारदोली सत्याग्रह था बच्चों। एंड इसमें दोस्तों महिलाओं ने, किन्होंने बच्चों, महिलाओं ने इन्हें सरदार की उपाधि दी थी, ठीक है ना। लाला, बिल्कुल बच्चों आंसर आ चुका है, लाला लाजपत राय। क्या बच्चों लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है? क्लियर है ना? चलो भाई सीरीज का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अब बच्चों एक बार दोबारा कह रहा हूं, जो भी बच्चे नए हैं जल्दी से सब्सक्राइब करो और दोस्तों हमारी फैमिली को सिक्सटी के तक पहुंचाओ भाई, ठीक है ना बच्चों। फास्टली सभी बच्चे अभी जल्दी से सब्सक्राइब और लाइक कर दे सेशन को और शेयर कर देना अपने दोस्तों के बीच में।